IGNOU की तरफ से आपका एडमिट कार्ड रिलीज हो गया है। जी हाँ, आपके एडमिट कार्ड रिलीज को लेकर एक बहुत बड़ी अपडेट सामने आई है और IGNOU ने बहुत कुछ कहा है एडमिट कार्ड के बारे में। जैसे कि आपके भी दिमाग में बहुत सारे कंफ्यूजन्स होगी, क्योंकि बहुत सारे लोग आपको बहुत सारी चीज़ें बताते हैं कि किनका एडमिट कार्ड आएगा, किनका एडमिट कार्ड नहीं आएगा, लेकिन IGNOU ने फाइनली ये सारी चीज़ें अपडेट कर दी हैं। तो चलिए पूरे वीडियो के साथ ज़रूर बने रहिएगा। एडमिट कार्ड से रिलेटेड आपको बहुत सारे सवालों के जवाब मिलेंगे। जैसे कि आपको पता है, हर कोई एडमिट कार्ड के बारे में बताता है, लेकिन उसके सॉल्यूशंस के बारे में कोई आपको कोई अपडेट नहीं देता। रीजन आपके एडमिट कार्ड 2021 के बारे में, अगर आपका एडमिट कार्ड गलत हो गया तो फिर आप क्या करोगे? अगर आपके एडमिट कार्ड आया ही नहीं तो फिर आप क्या करोगे? एडमिट कार्ड किसका किसका आएगा, और उसी के साथ अगर आप अपने रीजनल सेंटर्स को चेंज करना चाहते हो तो फिर क्या होगा? बहुत सारे सवाल। और नए एडमिट कार्ड में आपको बता दूं कि 2021 के एडमिट कार्ड में बहुत सारे चेंजेस भी होंगे। उस चेंजेस को भी ज़रूर से ज़रूर ध्यान में रखिएगा। आप इस चेंजेस को अगर इग्नोर करते हो तो आपका एडमिट कार्ड जो है वो आपका रद्द हो जाएगा। और अगर बदलावों को आप ध्यान में नहीं देखते हो जो नई अपडेट की गई है, इतने दिनों से जो भी एडमिट कार्ड आती थी और अब की एडमिट कार्ड में क्या डिफरेंस है, बहुत सारी चीज़ें आपको बताएंगे। लेकिन हाँ, वीडियो के साथ कंप्लीट रूप से ज़रूर बने रहिएगा। मैटर तो आपको पता चल ही गया है कितने सारे सॉल्यूशन होने वाले हैं आपके एडमिट कार्ड से रिलेटेड सारी अपडेट के बारे में। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन हाँ, वीडियो को ज़रूर एक लाइक करना और सब्सक्राइब करना ना भूलना चैनल को। नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबाइए, क्योंकि हम ही देते हैं 5G speed के साथ सारी इन्फॉर्मेशन। एडमिट कार्ड आप कहाँ से डाउनलोड करेंगे? सबसे पहला ऑप्शन, आपको सबसे पहले लॉगिन करना होगा। लॉगिन करना होगा अपनी आईडी पे। Then ID पे लॉगिन करने के बाद आपको आनी होगी आपके ग्रेड कार्ड और रिजल्ट वाले टैब पे। ये टैब सबसे इंपॉर्टेंट है। आप अगर लिंक के थ्रू डाउनलोड नहीं कर पाते हैं तो आप सबसे बेहतर होता है कि आप अपने आईडी पे आइए, रजिस्टर्ड आईडी पे लॉगिन कीजिए। लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ बहुत सारी चीज़ें अपडेटेड मिलेगी, जैसे कि hall ticket download, term and examinations 19, ऐसे कुछ आपको हॉल टिकट डाउनलोड पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके पास हॉल टिकट ऐसे रिलीज होता हुआ दिखेगा। लेकिन इससे जुड़ी कुछ अपडेट आपको सबसे पहले बता देती हूँ कि किस तरह आपके एडमिट कार्ड में नई में चेंजेस की गई है और आपको जाननी ज़रूरी है। IGNOU एडमिट कार्ड 2021 पर उल्लेख किया गया है कुछ चीज़, जैसे कि IGNOU हॉल टिकट 2021 डाउनलोड करने के बाद उम्मीदवार को यह सुनिश्चित करना ज़रूरी है कि उस पर जो भी प्रिंटेड है वो सही, सब कुछ सही है या गलत। अगर एक भी चीज़ गलत होगी तो आपको गेट से बाहर कर दिया जाएगा। अगर एडमिट कार्ड में कोई गड़बड़ी है तो जल्द से जल्दी आवंटित IGNOU परीक्षा केंद्र पर जाकर इसे सही कराएं। जो भी अगर आपका गलत हो गया है तो आप अपने परीक्षा केंद्र पे नहीं जाके आप अपने जो है रीजनल सेंटर्स पे जाके आप वहाँ पे, सॉरी, आपका जो स्टडी सेंटर है वहाँ पे आप जाके इसको जो है सही करवा सकते हैं। तो इस बात को ज़रूर से ध्यान रखें। दूसरी बात है, निम्नलिखित विवरण आपको यहाँ पे 2021 के हॉल टिकट पे उल्लेखित होगी, यानी ये सारी चीज़ें आपके हॉल टिकट में होंगी। अगर इसमें से एक भी चीज़ अगर मिस है ना, तो समझ लीजिए आपके यहाँ पे अपने फॉर्म में कुछ गड़बड़ी की होगी या फिर आपका सही डिटेल फिलअप नहीं हुआ होगा। उम्मीदवार का नाम सबसे इम्पोर्टेंट है, आपका नाम, अभ्यर्थी परीक्षा केंद्र यानी आपका एग्जामिनेशन सेंटर, पंजीकरण संख्या, आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, जन्म की तिथि, परीक्षा की तिथि यानी एग्जामिनेशन डेट। अब देखिए एग्जामिनेशन डेट जो होती है वो आपके सब्जेक्ट वाइज होती है। जैसे कि आपको बता दूं कि यहाँ पे एक मैंने आपको डेमो दिखाया था, उसके बारे में आपको बता देती हूँ। This is the demo. और यहाँ पे आपको बता दूं कि डेमो इस तरह से है। देखिए यहाँ पे आपको जो कोर्स कोड है ना, वो आपका सबसे मैटर करता है। आप इसी हिसाब से एग्जामिनेशंस देने जाओगे। आपका जो यहाँ पे कोर्स कोड है, उसके बाद आपका जो एग्जामिनेशंस डेट, ये सबसे इम्पोर्टेंट है। आपका एग्जामिनेशंस डेट जिस दिन में है उसी दिन आपको एग्जामिनेशंस देनी जानी है, और आफ्टरनून है या फिर मॉर्निंग, किस सेशन पे है वो भी ज़रूर से ज़रूर ध्यान देखिएगा। और उसके बाद आपको बता दूं, अगला जो अपडेट है वो है कि आपका परीक्षा का समय, टाइमिंग आफ्टरनून में है, मॉर्निंग में है, ये चीज़ आपको ध्यान में देनी होगी। अप्लाइड प्रोग्राम, आपने किस प्रोग्राम के लिए अप्लाई किया था, जिस सब्जेक्ट्स के लिए, क्या वो सारे सब्जेक्ट कोड सही है या नहीं, तो उस पर भी डिटेल आपको रखने की ज़रूरत है। इम्पॉर्टेंट आपके लिए कुछ डायरेक्शन दिए गए हैं। परीक्षा केंद्र पर जाना एक विकल्प नहीं है। उम्मीदवार एडमिट कार्ड में गलती सुधारने के लिए भी संपर्क कर सकते हैं, IGNOU में संपर्क कर सकते हैं अगर आपका कोई सुने ना। ऐसा नहीं आप समझते हो कि अगर हमारा एडमिट कार्ड में कुछ मिस्टेक है तो हम जाके डायरेक्ट एडमिट कार्ड लेके एग्जामिनेशन सेंटर पहुंच जाए, ऐसा बिल्कुल नहीं कीजिएगा, क्योंकि इसमें एग्जामिनेशन सेंटर में आपको एंट्री नहीं मिलेगी। इसका सॉल्यूशन है कि आप जाके संपर्क कर सकते हो, कॉन्टैक्ट नंबर ये है। देखिए जितने डिटेल से मैं बताती हूँ ना, इन सारी इंफॉर्मेशन को आप पूरे यूट्यूब पे फाइंड आउट करो, सर्च आउट करो, कोई आपको इतने डिटेल से सारे सॉल्यूशंस नहीं बताते हैं। तो ऑलवेज वीडियो को लाइक किया कीजिए और शेयर किया कीजिए ताकि सब तक सही इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। IGNOU परीक्षा पदाधिकरण का संपर्क डिटेल, कॉन्टैक्ट डिटेल हम आपको दे रहे हैं, फ़ोन नंबर ये सारे हैं, इन सारे फ़ोन नंबर पे आप कॉल कीजिए। इसमें से आप जो है अपना एडमिट कार्ड जो है फिर से सही एडमिट कार्ड रिलीज़ कर सकते हैं, ठीक है। ईमेल आईडी, इस पे आप ईमेल कर सकते हो और अपनी एडमिट कार्ड से जो सुधार करने हैं आपको, जो करेक्शन करनी है, वो सारी चीज़ें आप कर सकते हैं। तो दोस्तों आप जान लो, ये जो स्क्रीन पे जितने भी नंबर हैं, इन सारे नंबर को आप नोट कर लो और अगर आपको आगे कोई भी मुसीबत होगी तो आपको उस समय इस सारे नंबर्स की ज़रूरत होगी, ठीक है। और आपको बता दूं कि IGNOU एडमिट कार्ड रिलीज़ की तारीख जो फरवरी की है वो फरवरी 2021 में जो रिलीज़ होगी वो परीक्षा से कम से कम 10 दिन पहले ही होती है। तो 10 दिन आपके पास समय होता है रीचेकिंग और करेक्शंस का। IGNOU दिसंबर टर्म एंड परीक्षा की तारीख फरवरी 2021 है, ऐसा बताया जा रहा है और ऐसा कहा जा रहा है कि एग्जामिनेशन तय समय पर होगी, यानी फरवरी पे। फिलहाल अभी डेट शीट रिलीज नहीं हुई है। दो सत्रों में यानी सुबह और दोपहर में एग्जामिनेशन होती है, 10 से 1 और दोपहर 2 से शाम 5 बजे के बीच में। अब आपका सब्जेक्ट किस हिसाब से है उस हिसाब से ही आप एग्जामिनेशंस देने जाओगे, तो ध्यान में रखिए। नून कहने का मतलब आफ्टरनून सेशन कहने का मतलब 2 से 5 का समय, 2 से एग्जामिनेशंस यहाँ शुरू हो जाएगी यानी 2 बजे से। तो इसीलिए नून कहने का मतलब है कि आपका 2 से 5 का टाइमिंग मॉर्निंग रहता, यानी 10 से 1 का टाइमिंग। अब अगली डिटेल है, कुछ सवाल हम यहाँ पे ले लेते हैं। क्या मैं अपना IGNOU का परीक्षा सेंटर बदल सकता हूँ? इसका उत्तर है हाँ। अभ्यर्थी यानी जो भी कैंडिडेट है अपनी परीक्षा केंद्र को बदलना चाहते हैं तो you can change. उन्हें परीक्षा केंद्र बदलने के लिए को अनुरोध पत्र के साथ क्षेत्रीय कार्यालय जाना चाहिए। It means कि आपको जो है अपना एप्लीकेशन फॉर्म लिखना होगा, एक एप्लीकेशन लिखनी होगी कि डियर सर, और जो रीजनल सेंटर है आपका अपने रीजनल सेंटर, स्टडी सेंटर जो भी है, आपको स्टडी सेंटर ही सामने होता है, तो उसी पे जाइए और उस पर एप्लीकेशन लिखिए कि मेरा एडमिट कार्ड में कुछ हमको अपना हॉल मतलब अपना परीक्षा केंद्र यानी एग्जामिनेशन सेंटर चेंज कराना है ड्यू टू सम रीजन, ये सारी चीज़ें करके आप जो है अपना चेंज करा सकते हैं, ठीक है। बिना उसके अनुमति के आप जो है एग्जामिनेशंस का जो सेंटर है वो चेंज नहीं कर सकते। अगला सवाल है कि IGNOU में टर्म एंड एग्जामिनेशन TE क्या है? TEE, what is the TEE? Term end examinations is the full form of TEE। तो IGNOU में टर्म एंड एग्जामिनेशंस परीक्षा को संदर्भित करता है, यानी आपका जो एग्जामिनेशंस आप देने वाले हो उसका। याद रखिए दो बार एग्जामिनेशंस होती है, जुलाई में एंड आपका दिसंबर में। IGNOU में उत्तीर्ण अंक क्या है? What is the passing marks in IGNOU? तो उत्तीर्ण करने के लिए उम्मीदवार को IGNOU परीक्षा में मिनिमम आपको 50% अंक लाने पड़ते हैं। 50% आप ले आओ तो आप पास हो जाओगे, ठीक है। अगर आप डुप्लीकेट IGNOU का एडमिट कार्ड कहाँ से रिसीव करोगे, तो आपको डुप्लीकेट चाहिए तो उम्मीदवार क्षेत्रीय कार्यालय पर जाकर अपना duplicate IGNOU admit card receive कर सकते हैं। अगला है, क्या मैं अंतिम तिथि के बाद IGNOU असाइनमेंट जमा कर सकता हूँ? तो नियत समय के बाद प्रस्तुत किए जाने वाले असाइनमेंट पर विचार नहीं किया जाएगा। It means ये आपका रिसीव नहीं किया जाएगा।
एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, रिजेक्ट हो जाएगा। डेट से पहले ही सबमिट करें, असाइनमेंट बहुत ज़रूरी है। इसी के साथ दोस्तों मैंने आपको बहुत सारी चीज़ें बताई। उम्मीद करती हूँ कि आप जितने भी सवाल पूछते हैं बहुत सारे लोग कमेंट में उन सबका जवाब मिल गया होगा। एडमिट कार्ड जैसे ही आएगी उसके लिंक मैं आपको अपडेट कर दूंगी। इसके लिए आप चैनल को हमेशा सब्सक्राइब करके और बेल आइकन प्रेस करके रखा कीजिए। अपने सवाल ज़रूर कीजिए और अगर आप कॉल के थ्रू जानना चाहते हैं अपनी सारी क्यूरीज तो कॉल मी 4 ऐप पर यानी Resham class @callme4 app पर जाके कॉल कीजिए और आपके सवाल का जवाब मैं आपको एज अ कॉल थ्रू आपको ज़रूर दूंगी। Thank you so much.